पंत बन गए सुपमेन उनकर लपक लिया कैच, विराट कोहली हुए शौक्ट, देखें वीडियो विराट के हाथ से फिसली गेंड तो पंत बन गए सुपमेन उनकर लपक लिया कैच, कोहली ने छोड़ा तो पंत ने लपका पंत ने पकड़ा ऐसा करिश्माई कैच, फैंस को आई धोनी की याद रिशब पंत के जादूई कैंच ने बांगलादेश की तोड़ी कमर पहले टेस्ट मैच में शांदार फॉर्म में नजर आये हैं पंत भारत और बांगलादेश के बीच खेले जा रहे पहले टेस्ट मैच में रिशब पंत तुफानी मूड में नजर आ रहे हैं पहली पारी में बल्लेबाजी करते हुए पंत ने टीबीस अंदाज दिखाया था महस 45 गेंडों पर 46 रनों की अपनी पारी में पंत ने 6 चोके और 2 तुफानी चखके जड़े थे विकेट कीपिंड में भी रिशब पंत के दस्तानों ने इस मुकाबले में अपनी चाप छोड़ी है चोथी पारी में रिशब पंत ने अपनी जादूई कैच से चिंता से घिरी भारतियर टीम को पहली सफलता दिलाए पारी के 47 वे ओव की पहली गेंड पर शांटो सरसट रन बना कर शांदार बल्ले बाजी कर रहे थे भारत को पहले विकेट की दरकार थी गेंड बाजी करने आते हैं ओमेश यादव वह शांटो को फसा लेते हैं और गेंड उनके बल्ले का बाहरी किनारा लेकर स्लिप में खड़े कोगली की तरफ जाने लगती है कोगली के हाथों से वह कैच शूर जाता है और भारतिय टीम का विकेट लेने का मौका भी दूर जाने लगता है उसी वक्त रिशब पंथ सुपरमेन की तरह बीच में आकर उसने गेंड को लपक लेते हैं कोगली की गलती पर पंथ ने परदा डाल दिया था पंथ ने पलक जपकते ही गेंड को अपने दस्तानों में थाम कर बल्लेबाज के होश उड़ा दिये पंथ के इस अद्भूत कैच का वीडियो लोगों को बहुत अधिक पसंद आ रहा है पंथ ने 124 रनों की ओपनिंग पार्टनर्शिप तोड़ी थी शांटो साथ चौको की बदौलत सरसट रन बना कर पवेलियन लौट जाते हैं रिशब पंथ ने अपनी कमाल की विकेट कीपिंग स्किल्स और बल्लेबाजी से महान खिलारी महेंद सिंध धोनी की यादो को 2022 में ताजा किया है इस शांदार कैच के अलावा रिशब पंथ ने पहली पारी में भी कमाल की विकेट कीपिंग की है